हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का IYS प्लेटफॉर्म के यूट्यूब चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं अपनी डेली करंट अफेयर की क्लास, जिसमें हम कवर करेंगे पीआईबी न्यूज़ को, फेमस न्यूज़पेपर लाइक dainikjagran हिंदू में जो न्यूज़ चर्चा में उसको हम कवर करेंगे, NewsonAir आकाशवाणी पर जो भी न्यूज़ चर्चा में उसको हम कवर करेंगे, national and international days and organisations जो भी चर्चा में उसको कवर करेंगे। चलिए तो आज के करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट करते हैं। चंद्रयान टू ने सौर प्रोटॉन घटनाओं का पता लगाया है, इसरो ने जानकारी दी। चंद्रयान टू ऑर्बिटर पर एक पेलोड एक बड़े क्षेत्र सॉफ्ट एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर्स ने सौर प्रोटॉन घटनाओं का पता लगाया है, जो अंतरिक्ष में मनुष्य के लिए विकिरण जोखिम में काफ़ी वृद्धि करते हैं। उपकरण ने कोरोनल मास इंजेक्शन सीएमई भी दर्ज किया, जो कुछ दिनों बाद पृथ्वी पर पहुंचता है, जिससे भूचुंबकीय तूफान आते हैं और ध्रुवीय आकाश को ऑरोरस से रोशन करते हैं। तो बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए, चंद्रयान टू ने ऐसा पता लगाया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इंडियन एयरफोर्स ने यूके में बहुपक्षीय हवाई अभ्यास कोबरा वॉरियर से नाम वापस लिया है। कल मैंने आपको बताया था कि कोबरा एक्सरसाइज होने जा रही है इंग्लैंड के अंदर, तो अब उससे भारत ने नाम वापस ले लिया है। भारतीय वायुसेना ने यूक्रेन में संकट से उत्पन्न स्थिति को देखते हुए मार्च 2022 में यूके में एक बहुपक्षीय हवाई अभ्यास कोबरा वॉरियर में अपने लड़ाकू जेट विमानों को तैनात नहीं करने का निर्णय लिया है। यह घोषणा यूके के वॉडिंगटन में 6 से 27 मार्च तक अभ्यास में अपनी भागीदारी की पुष्टि करने के तीन दिन बाद आई है। अभ्यास का उद्देश्य परिचालन जोखिम प्रदान करना है। तो देखिए, ये वापस इसलिए लिया है भारत ने अपना नाम कोबरा वॉरियर से एक्सरसाइज से, ताकि भारत अपना तटस्थ मत और मजबूत कर सके, क्योंकि भारत तटस्थ है ना तो भारत यूएसए और उसके नाटो कंट्रीज़ जो हैं उनकी तरफ से, और ना ही भारत रशिया की तरफ से है। तो इसलिए भारत ने तटस्थ रहने के लिए इसे नाम वापस लिया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। महाराष्ट्र ने शुरू की है अपनी कृषि निर्यात नीति। महाराष्ट्र सरकार ने 25 फरवरी 2022 को राज्य की कृषि निर्यात नीति शुरू की है।
यह 21 कृषि वस्तुओं के निर्यात को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित करेगा। भारत सरकार ने दिसंबर 2018 में अपनी कृषि निर्यात नीति का अनावरण किया था, एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट पॉलिसी का, जिसमें राज्य सरकारों को अपनी नीति का मसौदा तैयार करने का निर्देश दिया गया था। तो महाराष्ट्र ने अपनी नीति तैयार कर ली है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। मनसुख मंडाविया जी ने शुरू किया है राष्ट्रीय पोलियो टीकाकरण अभियान 2022। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने 26 फरवरी 2022 को 2022 के लिए, वर्ष 2022 के लिए राष्ट्रीय पोलियो टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है। पोलियो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 2022 का आयोजन 27 फरवरी को किया जाएगा। पोलियो वायरस के खिलाफ जनसंख्या प्रतिरक्षा बनाए रखने और पोलियो मुक्त स्थिति बनाए रखने के लिए भारत हर साल पोलियो के लिए एक राष्ट्रव्यापी एनआईडी मतलब एक नेशनल लेवल पर और दो उपराष्ट्रीय टीकाकरण दिवस आयोजित करता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक जीत लिया है। तो मीराबाई चानू ने 25 फरवरी 2022 को सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल 2022 में 55 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीत लिया है। एक नए भार वर्ग 55 किलोग्राम में प्रतिस्पर्धा करते हुए मीराबाई चानू ने स्नैच में कुल एक सौ इक्यानवे किलोग्राम, छियासी किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में 105 किलोग्राम भार उठाकर स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने टोक्यो 2020 ओलंपिक में जापान के लिए पहला पदक भी जीता था। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। ढाका में भारतीय उच्चायोग ने स्वर्णो जयंती छात्रवृत्ति वेबसाइट को लॉन्च किया है। आपको पता होगा कि बांग्लादेश की आज़ादी का स्वर्णोत्सव मनाया जा रहा है। तो ढाका में भारतीय उच्चायोग ने औपचारिक रूप से 24 फरवरी 2022 को स्वर्ण जयंती छात्रवृत्ति वेबसाइट को लॉन्च किया है। बांग्लादेशी नागरिकों के लिए भारत में शिक्षा और व्यावसायिकता के अवसरों को साझा करने के लिए छात्रों के लिए एक हज़ार स्वर्ण जयंती छात्रवृत्ति की घोषणा 26-27 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बांग्लादेश यात्रा के दौरान की गई थी। ऐसी घोषणाएँ दोनों देशों के बीच संबंधों को और मजबूत करती है। वैसे तो भारत और बांग्लादेश के संबंध बहुत मजबूत हैं, उन्हें किसी छात्रवृत्ति की घोषणा की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भारत ने ही बांग्लादेश को एक तरीके से जन्म दिया था। ठीक है, भारत बांग्लादेश के स्वतंत्रता आंदोलन में भारत का बहुत बड़ा योगदान है। इंदिरा गांधी जी ने उस टाइम पर बहुत अच्छे स्टेप लिए थे, अदरवाइज़ आज कुछ और शेप भी हो सकती थी, ईस्ट पाकिस्तान भी हो सकता था वहाँ पर। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं।
Ketanji Brown Jackson supreme court के लिए नामांकित पहली अश्वेत महिला बनी है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने संघीय अपील अदालत के न्यायाधीश केतनजी ब्राउन जैक्सन को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में नामित किया है। वह पहली अश्वेत महिला है जिन्हें कोर्ट में सेवा देने के लिए चुना गया है। वह कोर्ट में सेवा देने वाली छठी महिला भी होंगी। 2013 में संघीय न्यायाधीश बनने से पहले उन्होंने अमेरिकी सजा आयोग में सेवा की थी। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। तो ये वैसे ये न्यूज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अश्वेत महिला है और पहली अश्वेत महिला सुप्रीम कोर्ट की जज बनने जा रही हैं अमेरिका में, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं न्यूज़। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। लचित बोरफुकन की 400वीं जयंती का समारोह शुरू हो चुका है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 25 फरवरी 2022 को अहोम जनरल लचित बोरफुकन की 400वीं जयंती समारोह का शुभारंभ किया। उन्होंने एक युद्ध स्मारक और उनकी 150 फुट की कांस्य प्रतिमा की नींव भी रखी। लचित बोरफुकन अहोम साम्राज्य के महान सेनापति थे। उन्हें 1671 में ब्रह्मपुत्र पर सरायघाट की लड़ाई में उनके नेतृत्व के लिए जाना जाता है। ठीक है, तो स्वतंत्र सेनानी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इनकी चार सौवीं जयंती मनाई जा रही है। अगली न्यूज़ देखते हैं। दीपक धर बने बोल्टजमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय। प्रतिष्ठित बोल्टजमान पदक से दीपक धर को सांख्यिकीय भौतिकी के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए प्रतिष्ठित बोल्टजमान पदक से सम्मानित किया जाएगा। Boltzmann medal International Union of Pure and Applied Physics के सांख्यिकीय भौतिकी पर सी थ्री आयोग द्वारा हर तीन साल में दिया जाता है। वह प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के जॉन होपफील्ड के साथ पुरस्कार को साझा करेंगे। ठीक है, मतलब ये शेयरिंग में पुरस्कार दिया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। आईआईटी दिल्ली स्टार्टअप ने लॉन्च किया है दुनिया का सबसे छोटा बियरेबल एयर प्यूरीफायर। सोच सकते हो आप कितना इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये कि आप एयर प्यूरीफायर को घूमकर पहनकर भी घूम सकते हैं। आईआईटी दिल्ली स्टार्टअप नैकोक्लीन ग्लोबल ने, ठीक है, ये एक स्टार्टअप है आईआईटी दिल्ली का, इसने दुनिया का सबसे छोटा बियरेबल एयर प्यूरीफायर नासो 95 जिसका नाम है, लॉन्च किया है। इसके अनुसार नैनोक्लीन ग्लोबल नासो 95 एक N ninety five grade nasal filter है। यह उपयोगकर्ता के नाक के छिद्र से चिपक जाता है और बैक्टीरिया, वायरल संक्रमण और पराग और वायु प्रदूषण को रोकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत में पॉल्यूशन की स्थिति प्रतिदिन बदतर होती जा रही है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं।
ऋषभ पंत को डी टू एच ने बनाया अपना brand ambassador. Dish TV India limited ने D T H brand D two H ने ऋषभ पंत को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। क्रिकेटर अगले दो वर्षों के लिए 360 डिग्री ब्रांड संचार में शामिल होंगे। डिश टीवी इंडिया लिमिटेड एक डायरेक्ट टू होम कंपनी है, जिसके स्वामित्व में डिश टीवी और डी टू एच जैसी ब्रांड्स हैं। Dish TV N S S six, Asia sat five, S E S eight, G sat fifteen सहित कई सैटेलाइट प्लेटफॉर्म का लाभ उठाकर सिग्नल प्रदान करता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। सी डोट ने बारहवें वार्षिक एजिस ग्राहम बेल अवार्ड्स में जीत लिए हैं तीन पुरस्कार। Centre for development of telematics ने बारहवें वार्षिक एजिस ग्राहम बेल अवार्ड्स में तीन पुरस्कार जीत लिए हैं। इसे तीन श्रेणियों में स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और विकसित अभिनव दूरसंचार समाधानों के लिए सम्मानित किया गया है। श्रेणियां कौन-कौन सी थी जिनमें पुरस्कार जीते हैं? सम्मानित भलाई के लिए तकनीक, लॉकडाउन प्रबंधन में अभिनव और कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए निवारक उपाय। ठीक है, तो इन कैटेगरी में तीन अवार्ड जीत लिए हैं सी डॉट ने। सी डॉट की फुल फॉर्म क्या है? Centre for development of telematics. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट होती है, कहीं भी पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। शिक्षा मंत्रालय ने भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान की शुरुआत की है। मैंने आपको कल भी न्यूज़ में बताया था कि शिक्षा मंत्रालय भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी शुरू कर रहा है। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान क्यों शुरू किया गया है। आपको पता होगा कि पिछले कुछ दिनों पहले शिक्षा मंत्रालय ने एक ऐप लॉन्च किया था, भाषा संगम। ठीक है, जिसमें जितनी भी हमारी भाषाएं हैं, सूचित भाषाएं हैं, ठीक है, एट्थ शेड्यूल में आते हैं भारतीय संविधान के, तो उन बाईस भाषाओं के को मिलाकर एक ऐप तैयार किया था जिसमें हम डेली उपयोग में आने वाले सेंटेंस को लगभग डेढ़ सौ से दो सौ सेंटेंस को सीख सकते थे। तो उसी को प्रमोट करने के लिए, ताकि हम कहीं भी जाएं, एक एरिया से दूसरे एरिया में जाएं, तो रीजनल भाषा में भी बात कर सकें। ठीक है, कम्युनिकेशन ईजीली हो सके, इसके लिए ये अभियान ऐप लॉन्च की गई थी। अब उसी को प्रोत्साहन देने के लिए डिजिटल भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान शुरू किया गया है। तो न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। आईआईटी कानपुर ने फसलों की सुरक्षा के लिए विकसित किया है बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल। तो ये भी न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सस्टेनेबिलिटी की ओर मूव करने में एक महत्वपूर्ण कदम प्रदान कर सकता है, भारत को महत्वपूर्ण दिशा प्रदान कर सकता है। आईआईटी कानपुर के शोधकर्ताओं ने नैनो पार्टिकल आधारित बायोडिग्रेडेबल कार्बेनाइड मेटाबोलाइट विकसित किया है। इसका उपयोग रासायनिक आधारित कीटनाशकों के विकल्प के रूप में किया जा सकता है और किसानों को अपनी फसलों को बैक्टीरिया और फंगल संक्रमण से बचाने में मदद कर सकता है। जैव सूत्रीकरण गैर विषैले प्रकृति का है, बायोडिग्रेडेबल जो है।
और पर्यावरण के अनुकूल है, आसानी से सड़ने योग्य है, पौधों के रोगजनक के विकास और विकास को दबाने में मदद करता है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। यूईएफए ने चैंपियंस लीग के लिए पेरिस को सेंट पिट्सबर्ग से प्रतिस्थापन के रूप में चुन लिया है। ठीक है, पहले ये सेंट पिट्सबर्ग में हो रहा था, अब पेरिस में आयोजित होगा। 25 फरवरी 2022 को यूईएफए द्वारा चैंपियंस लीग फाइनल की मेजबानी करने से रूस को छीन लिया गया था, जिसमें यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के बाद सेंट पीटर्सबर्ग की जगह पेरिस ने ले ली थी। पुरुषों का फाइनल अभी भी 28 मई 2022 को होगा, लेकिन अब यूईएफए की कार्यकारी समिति के निर्णय के बाद स्टेट डी फ्रांस में होगा। फ्रांस ने आखिरी बार 16 साल पहले चैंपियंस लीग फाइनल की मेजबानी की थी, जब बार्सिलोना ने 2006 के फाइनल में आर्सेनल को हराया था। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। इन्फोसिस ने उभरते बाजार में क्लाइंटों की मदद करने के लिए लॉन्च किया है मेटावर्स फाउंड्री। भारत की दूसरी सबसे बड़ी आईटी सेवा कंपनी इन्फोसिस लिमिटेड ने मेटावर्स फाउंड्री को लॉन्च किया है। यह मेटावर्स के उद्यमों की खोज को आसान और तेज़ी से ट्रैक करेगा। एक सामूहिक आभासी साझा स्थान जिसे वस्तुतः संवर्धित भौतिक और डिजिटल वास्तविकता की अभिसरण द्वारा बनाया गया है। कंपनी पहले ही सौ उपयोग के मामले विकसित कर चुकी है और ग्राहकों के साथ सक्रिय रूप से काम कर रही है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। उड़ीसा के पूर्व सीएम हेमानंद विश्वाल का निधन हो चुका है। फरवरी 2022 में उड़ीसा के पूर्व सीएम हेमानंद विश्वाल का निधन हो गया। हेमानंद विश्वाल ने दो बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यकाल किया था। ठीक है, इनके दो बार कार्यकाल है। एक तो है सात दिसंबर 1989 से पाँच मार्च 1990 और दूसरा है छः दिसंबर 1999 से पाँच मार्च 2000 तक। ठीक है, तो वह उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री भी थे, इसलिए इंपॉर्टेंट है। उन्होंने 1998 और 1999 के बीच उड़ीसा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रमुख के रूप में भी नियुक्त किया जा चुका था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन थे। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। एमएसएमई मंत्री नारायण राणे ने Union Bank MSME RuPay credit card को लॉन्च किया है, ये आप देख सकते हो। केंद्रीय सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्री नारायण राणे ने 25 फरवरी 2022 को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का केंद्रीय MSME RuPay credit card launch किया। इसे सिंधुदुर्ग में दो दिवसीय एमएसएमई कॉन्क्लेव में लॉन्च किया गया है। कार्ड की पेशकश यूनियन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा National Payment Corporation of India यानी कि एनपीसीआई के सहयोग से की जा रही है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। केंद्र सरकार ने अभिषेक सिंह को एनईजीडी का सीईओ नियुक्त किया है। केंद्र सरकार ने वरिष्ठ आईएएस अधिकारी अभिषेक सिंह को नए राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डीजी बन के डिवीज़न के मतलब सॉरी सीईओ के रूप में पदोन्नत करने की घोषणा की है। नागालैंड कैडर के 1995 बैच के आईएएस अधिकारी अतिरिक्त सचिव के पद पर वेतन में पद संभालेंगे। अधिकारी डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद पर अतिरिक्त प्रभार संभालते रहेंगे। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। समावेशी, न्याय संगत तथा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रत्येक बच्चे का अधिकार है, ऐसा उपराष्ट्रपति जी ने कहा है। उपराष्ट्रपति जी ने निजी स्कूलों से वंचित वर्ग के छात्रों की सहायता के लिए नीतियाँ बनाने का आग्रह किया है। उपराष्ट्रपति जी ने स्कूलों से अपने पाठ्यक्रम में सामुदायिक सेवा को शामिल करने की भी अपील की है। उन्होंने हमारे समृद्ध और विविध कला रूपों की रक्षा करना और उन्हें बढ़ावा देना हमारा कर्तव्य है, ऐसा कहा है। उपराष्ट्रपति जी ने बेंगलुरु स्थित ग्रीनवुड इंटरनेशनल हाई स्कूल में इंडोर स्पोर्ट एरिना और एल एटेलियर का उद्घाटन किया था, तब ये सारी बातें कही। इंपॉर्टेंट ये है, समावेशी न्याय तथा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रत्येक बच्चे का अधिकार है। और कहाँ पर ये भाषण दिया इन्होंने उद्घाटन के दौरान? तो बेंगलोर में। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। प्रधानमंत्री ने यूक्रेन के महामहिम राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की से बात की है। आपको पता होगा कि रशिया और यूक्रेन के बीच वार चल रहा है। रशिया ने उसके दो क्षेत्रों को स्वतंत्र घोषित कर दिया है, जो अलगाववादी क्षेत्र थे। तो उसी सिलसिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा यूक्रेन के राष्ट्रपति जी से बात की गई। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने यूक्रेन के महामहिम से बात की, ठीक है, और संपत्ति के नुकसान पर तथा लोगों की मौत पर गहरा दुख भी व्यक्त किया है। और उन, उन्होंने हिंसा की तत्काल समाप्ति और संवाद को फिर से शुरू करने के लिए अपने आह्वान को दोहराया तथा शांति प्रयासों में किसी भी तरह का योगदान देने की भारत की इच्छा व्यक्त की। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। कैबिनेट ने कोयला कंपनियों द्वारा क्षेत्र विशेष की नीलामी के स्थान पर एक साझा ई नीलामी विंडो के माध्यम से कोयला उपलब्ध कराने की मंजूरी दी है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने निम्न मंजूरी दी, जिसमें ई नीलामी विंडो को मंजूरी दी गई है। कोयला कोयला बिक्री के लिए ई नीलामी विंडो को मंजूरी दी गई है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। कैबिनेट ने 1600 करोड़ रुपए के बजट के साथ पाँच साल के लिए आयुष्मान भारत योजना डिजिटल मिशन के क्रियान्वयन को मंजूरी दी है। एबीडीएम टेलीमेडिसिन जैसे तकनीकों के उपयोग को प्रोत्साहित करने और स्वास्थ्य सेवाओं के राष्ट्रीय स्तर पर विकल्प चयन को सक्षम करने, गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल तक न्यायसंगत पहुँच में सुधार करेगी। नागरिक अपना आभा यानी कि आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता नंबर बना सकेंगे, जिससे उनके डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड को जोड़ा जा सकेगा। तो इम्पोर्टेंट है।
याद रखिए 1600 करोड़ रुपए के बजट के साथ पाँच साल के लिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के क्रियान्वयन को मंजूरी दी गई है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दिल्ली विश्वविद्यालय के 98 दीक्षांत समारोह को संबोधित किया। भारत की शक्ति में बढ़ोतरी किसी को डराने के लिए नहीं बल्कि दुनिया के कल्याण के लिए, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, जैसे कुछ लोग, कुछ देश दावा करते हैं कि भारत बहुत ज़्यादा अस्त्र शस्त्र इकट्ठे कर रहा है, बहुत सारी न्यू टेक्नोलॉजीज डेवलप कर रहा है, परमाणु संपन्न शक्ति है भारत, तो रक्षा मंत्री जी ने स्पष्ट कर दिया है कि भारत की शक्ति में बढ़ोतरी किसी को डराने के लिए नहीं बल्कि दुनिया के कल्याण के लिए है और आत्मरक्षा के लिए है। ठीक है, नवाचार, आविष्कार और विचारों के लिए युवाओं का आह्वान किया गया है। ठीक है, दीक्षांत समारोह के दौरान। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। कैबिनेट ने 1600 करोड़ रुपए के बजट के साथ पाँच साल के लिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के क्रियान्वयन को मंजूरी दी है। ये न्यूज़ हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, ये गलती से दोबारा लग गई है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। मुंबई में भारतीय सिनेमा का राष्ट्रीय संग्रहालय जनता के लिए फिर से खोल दिया गया है। आपको पता होगा कोविड रेस्ट्रिक्शंस की वजह से ये बंद था, अब इसे पुनः खोल दिया गया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने संग्रहालय का दौरा किया। ठीक है, ये मुंबई के सिनेमा प्रेमियों और शहर में घूमने आने वालों के लिए एक अच्छी खबर है कि कोविड रेस्ट्रिक्शंस के दौरान बंद रहा भारतीय सिनेमा का राष्ट्रीय संग्रहालय जनता के लिए फिर से खोल दिया गया है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। सचिव एम एस एम ई ने महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए एमएसएमई कॉन्क्लेव की अध्यक्षता की। पहले विनिर्माण उद्योगों पर लागू एमएसएमई योजनाओं को सेवा क्षेत्र में भी विस्तारित किया गया है, ऐसा बताया गया है एमएसएमई सचिव के द्वारा। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। एमएसएमई मंत्री श्री नारायण राणे ने सिंधुदुर्ग के कनकावल्ली में कयर बोर्ड के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया। सिंधुदुर्ग में कयर बोर्ड क्षेत्रीय कार्यालय कोंकण क्षेत्र को केरल और तमिलनाडु की तरह समृद्ध बनाने में सक्षम होगा, ऐसा एमएसएमई मंत्री नारायण राणे जी ने कहा है। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय इस्पात मंत्री जी ने क्या कहा है? विभिन्न योजनाओं और गति शक्ति मास्टर प्लान की बदौलत स्टील की खपत निरंतर बढ़ती रहेगी। द्वितीयक इस्पात क्षेत्र को विकास का मिशन तैयार किया जा रहा है। आपको पता होगा पीएम गति शक्ति बजट का एक महत्वपूर्ण चरण है। ठीक है, तो उसी के द्वारा और तेज गति प्रदान की जाएगी और स्टील की खपत बढ़ती रहेगी, ऐसा अनुमान लगाया गया है। नेक्स्ट न्यूज़, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नवोन्मेषण स्टार्टअप के अन्वेषण, संरक्षण तथा उसे सहारा देने की अपील की है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पर आधारित एक स्टार्टअप पारितंत्र के सृजन पर जोर दिया गया है। मंत्री ने सीएसआईआर द्वारा आयोजित राष्ट्रीय स्तर वैज्ञानिक रचनात्मकता प्रतियोगिता सीएसआईआर जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव 2022 के विजेताओं की घोषणा की।
सी एस I R जिज्ञासा कार्यक्रम का कार्यान्वयन 2017 से किया जा रहा है तथा इसने देश भर में चार लाख से अधिक छात्रों को लाभान्वित किया है। ये इंपॉर्टेंट है जिज्ञासा कार्यक्रम किसके द्वारा करा जाता है? सी ए एस I R के द्वारा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, सी एस I R के द्वारा 2017 से कराया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महाराष्ट्र के अहमदनगर में वरिष्ठ नागरिकों को दैनिक जीवन सहायता और सहायता उपकरण प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय वयोश्री योजना के तहत एक वितरण शिविर का उद्घाटन करेंगे। अहमदाबाद जिले में सैंतीस करोड़ रुपए मूल्य की विभिन्न श्रेणियों के दैनिक जीवन सहायता और सहायक उपकरण वितरित किए जाएंगे। ठीक है, आपको पता होगा कि भारत सरकार की वयोश्री योजना है, तो उसी के अंतर्गत राष्ट्रीय वयोश्री योजना के तहत वयस्क नागरिकों को उपकरण प्रदान किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। तो ये थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.